हेलो दोस्तों आप सभी का मेरी यूटूब चैनल गरेलून उसके पर आपका स्वागत है आज मैं आपको इस वीडियो में अद्रक के फाइदों के बारे में बताने जा रहाँ दोस्तों अद्रक एक तरह का मसाला है जिसे बहुत सी खाने की वस्तों में स्वाद के लिए इस्तमाल किया जाता है बारत के अलावा ये दूसरी जंगे भी अलग-अलग तरह से इस्तमाल होता है अद्रक के बहुत सारे स्वास्ते के लाब हैं अद्रक को हल्दी लाईची के परिवार का मना जाता है अद्रक एक बहुत तेज खुस्बुवे स्वादवाला होता है जिसे खाने वे बहुत से बेपधार्त में उप्योग करते हैं हमारे सरीर को जितने भी पोसक्त ततों की आवस्सकता होती है वो सब अधरक में पाई जाते हैं खास तोर पर इसमे कोपरोड मेगनीज होता है अधरक अत्यदी गरम तासीर का होता है इसलिए इसे गर्मी में कम उप्योग किया जाता है वेठन में उतना ही अधिक उप्योग हो खाम होने पर अद्रक तुरंत आराम देता है गले में खरास होने पर आप अद्रक के जूस में सहद मिला कर कुछ दिन पिएं बहुत आराम मिलेगा इसके अलावा गला नाक बंद होने पर अद्रक की चाय पिएं इसे आप रोज पिएं गले से चुड़ी सारी परेशानी दूर नमबर दो अस्थमा अस्थमा की बिमारी में अद्रक आपको बहुत आराम देगा इसके लिए अद्रक की जूस में मेती पावडर वे सहद मिला कर खाएं कुछ दिन रोज इसे लें जल्द आराम मिलेगा नमबर तीन पाचन तंतर मजबूत बनाए अद्रक से पाचन तंतर मजबूत होता है पेट से जुड़ी सारी परेसानी दूर होती है अद्रक का जूस पियें इससे कबज की परेसानी दूर होगी साथ ये गेस की परेसानी से भी निजात देता है उल्टी जैसा मैसूस होने पर ताजा अधरक का चोटा सा तुकडा लेकर उसे चबाएं थोड़ी देर में ही आराम मिलेगा पेट के अलसर को अधरक के द्वारा आराम दिया जा सकता है नमबर चार गठिया रोग दूर करे जोडों का दर्द गठिया में होने वाले धर्द को अध्रक के द्वारा मिटाया जा सकता है सरीर में होने वाले दर्द सूजन को अध्रक का मियमित उप्योग कर ठीक कर सकते हैं अद्रक के जूस को सीधा या सहद में मिला कर दिन में एक बार जरूर पीएं इसे रोजा ना पीएं इससे आपको जरूर आराम मिलेगा एक सोध के अनुसार जो लोग रोज अद्रक का सेवन करते हैं उन्हें नए पुराने कोई भी तरह का दर्द वो ठीक हो जाता है नमबर पांच कैंसर की कोसी खाओं को बढ़ने से रोके अद्रक खाने सरीर में कैंसर की कोसी खाएं नहीं बढ़ पाती हैं खास तोर पर ये इस्तन कैंसर को रोकने में मदद करता है नमबर 6 माईगरेन का दर्द दूर करे अद्रक में माईगरेन जैसे दर्द को दूर करने की भी चमता होती है सर दर्द दादों का दर्द को अद्रक से आराम मिलता है नमबर साथ कोलिस्टोल कम करे अद्रक का जूस रोज पीएं इससे कोलिस्टोल हमेशा कंट्रोल में रहेगा अद्रक सेवन से खून के ठकके नहीं बनते हैं तो दोस्तों यह था आज का हमारा वीडियो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और जादा से जादा से शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न बूलें